नेक्स्ट हमारा टॉपिक है principle of treatment. What are the steps taken by your family when you fall sick? जब आप बीमार होते हैं तो आपकी फैमिली क्या करती है? Have you ever thought why you sometime feel better if you sleep for some time? कभी कभी हमें कोई परेशानी होती है, जैसे हेडेक है या हल्का प्रॉब्लम है, हम सोते हैं तो वो ठीक हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? Why does treatment involve medicine? कभी कभी हमें मेडिसिन लेनी पड़ती हैं, क्यों? व्हेन डज, कब? Based on what we have learn so far, अभी तक हमने जो पढ़ा है, तो इससे दो वेज आ रहे हैं इन्फेक्शियस डिजीज को ट्रीट करने के। यही आपका इंपॉर्टेंट है प्रिंसिपल ऑफ ट्रीटमेंट, या what are the two ways to treat an infectious disease. पहला, one would to reduce the effect of disease, effect असर कम कर दिया जाए, और दूसरा the other to kill the cause of the disease, जो डिजीज का कारण है उसी को मार दिया जाए। कैसे? अब बीमारी हो गई है तो उसको कम करो। देखिए ये एक केस है आपका वायरस का, ये अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। फॉर द फर्स्ट, पहले के लिए we provide treatment that will reduce the symptoms, जो सिम्पटम्स कम करते हैं। सिम्पटम्स क्या है? वो इन्फ्लेमेशन की वजह से होते हैं, यानी जो हमारी बॉडी लड़ रही है। We can take medicine that bring down fever, fever, pain, loose motion, ये हमारे सिम्पटम्स हैं, तो हम इनको ठीक करने के लिए दवाई खा सकते हैं। रेस्ट कर सकते हैं ताकि हमारी एनर्जी कंजर्व रहे। ओके, हीलिंग पे this will enable us to have more of its available to focus on healing, कि हम ठीक हो जाए, बीमारी हो गई हम ठीक हो जाए। But this kind of symptom directed treatment by itself will not make the infecting microbe go away. अब हमने तो सिम्पटम्स को खत्म करने के लिए मेडिसिन ली ना, लेकिन माइक्रोब जिसकी वजह से हमें ये डिजीज हुई, सिम्पटम्स आए, वो तो ठीक नहीं हुई, तो हमें इसको मारने के लिए दवाई लेनी पड़ेगी, हमें इसको खत्म करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन बनता है how do we kill microbes, हम माइक्रोब्स को कैसे मार सकते हैं। One way to use medicine, पहला है मेडिसिन लो जो माइक्रोब्स को मारते हैं। अब आपने पहले भी देखा कि जो माइक्रोब्स हैं वो हमारे पांच कैटेगरी के हैं, वायरस, बैक्टीरिया, फंगी, प्रोटोजोआ। अब इनमें से जो है ग्रुप में से कुछ एसेंशियल माइक्रोकेमिकल लाइफ प्रोसेसेस होती हैं जो उसी ग्रुप में पिक्यूलर होती हैं और दूसरे ग्रुप में नहीं होती। जैसे आप अगर लें बैक्टीरिया का केस, तो बैक्टीरिया में एक सेल वॉल की प्रिपरेशन होती है जो बाकी सब में नहीं होती। अब ये प्रोसेस जो है पाथवेज, For the synthesis of new substance और रिस्पायरेशन। अब या तो नए सब्सटेंस बनाने का काम होगा या रिस्पायरेशन, कुछ भी हो सकता है, ये उनकी लाइफ से रिलेटेड प्रोसेस है, लाइफ प्रोसेसेस है, पाथवेज है। These pathways may not be use by us, और उसे हम भी यूज नहीं कर रहे। देखिए, अब अगर मैं बैक्टीरिया का केस लूँ, जो मैं पाथवेज कह रही हूँ, ये बुक में पहले भी केस डिस्कस हुआ है। बैक्टीरिया में सेल वॉल बनाने का प्रोसेस होता है, अब हम लोगों में नहीं होता। तो पेनिसिलियम मेडिसिन जो है, जो एंटीबायोटिक्स है, वो क्या करती है, वो बैक्टीरिया के वॉल बनाने का, सेल वॉल बनाने के प्रोसेस को ब्लॉक कर देती है। अब जब सेल वॉल ही नहीं बनेगी तो बैक्टीरिया भी आगे नहीं बनेंगे, यानी वो किल हो जाएँगे। सीधा उनके सेल वॉल प्रोसेस पे वो टारगेट करता है मेडिसिन, और हम लोग में कोई सेल वॉल प्रोसेस का कोई ऐसा पाथवे होता ही नहीं। तो इसलिए जब हम एंटीबायोटिक्स खाते हैं तो हमारे को तो कोई असर नहीं होता उसका, लेकिन जितने बैक्टीरिया हमारी बॉडी में है वो सब किल हो जाते हैं। तो ऐसा पाथवेज निकालते हैं कि जो उसी स्पेसिफिक माइक्रोब को पे ही असर डाले और किसी दूसरे पे असर ना डाले। For example, our cell may have new substance by a mechanism different from that use by bacteria. तो हमारा सेल जो है वो नए प्रोसेस, नए चीज बनाने का हमारी बॉडी में अलग मैकेनिज्म है जो बैक्टीरिया से अलग है। We have to find a drug that blocks the bacterial synthesis pathway without affecting our. तो हमें एक ऐसा ड्रग खोजना होता है जो बैक्टीरिया के इस प्रोसेस को, सिंथेसिस पाथवे को ब्लॉक कर दे, लेकिन हमारे पर कोई असर ना डाले। This is what we achieved by antibiotics, और यही हम एंटीबायोटिक्स में करते हैं। तो दैट दो these are the drugs that kill protozoa such as the malarial parasite, इसको भी मारती हैं ये ड्रग्स। अब एंटीवायरल मेडिसिन जो हैं वो बनाना मुश्किल है एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन से। क्यों? क्योंकि देखिए बाकी सब जितने भी माइक्रोब्स हैं सबका अपना पाथवेज है, न्यू सब्सटेंस यानी एक सेल से नए सेल बनाने का, रिप्रोड्यूस करने का अपना है। लेकिन जो वायरस है ना, उसको हम कहते हैं virus is considered as a border line between living and non living thing. Virus जब होस्ट की बॉडी से बाहर होता है तो वो मरा हुआ है, नॉन लिविंग थिंग है। लेकिन जैसे ही वो किसी होस्ट की बॉडी में एंटर करता है, ह्यूमन में, ह्यूमंस में, कैट में, डॉग में, तो वो उसी की मशीनरी को यूज करके अपना रिप्रोड्यूस होना शुरू कर देता है, रिप्लिकेट होना। तो अब वायरस में तो कोई ऐसा अलग से बायोकेमिकल पाथवे है नहीं जिसको हम टारगेट करें, वो तो हमारी मशीनरी को ही यूज करके मल्टीप्लाई हो रहा है। तो वायरस की मशीनरी को मारने का मतलब हमारे को अपनी मशीनरी को मारने का मतलब, तो फिर तो वो हमें ही नुकसान होगा ना। इसलिए वायरस की मेडिसिन बनाना मुश्किल होता है।
क्यों? अब वो कह रहे हैं वायरस है very few chemical biochemical pathways of their own, they enter our cell, वो हमारी सेल में एंटर करते हैं एंड हमारी मशीनरी को यूज करते हैं लाइफ प्रोसेसेस के लिए। This means that there are relatively few virus specific target to aim at. तो वायरस में टारगेट करने के लिए कि हम जो ड्रग उस वायरस पे ही असर करे वो वाले पॉइंट्स बहुत कम होते हैं। इस लिमिटेशन के बाद भी कुछ इफेक्टिव एंटीवायरल ड्रग्स हैं। ड्रग्स एचआईवी इन्फेक्शन को अंडर कंट्रोल करती हैं, कंट्रोल कर लेती है, ऐसी हमारे पास।